कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे और मज़े में होंगे। और welcome है आप सभी का मॉर्निंग की इस वीडियो के अंदर। बात करेंगे Crypto Market की, क्या हाल चल रहे हैं, क्या हाल चल रहे हैं bitcoin के, क्या हाल चल रहे हैं इथीरियम के, और साथ के साथ क्या इंपॉर्टेंट अपडेट आ रही हैं वो भी कवर करेंगे। अगर आप bitcoin को देखेंगे इस मॉर्निंग तो bitcoin चल रहा है अट्ठाईस हज़ार पाँच सौ के लेवल पे। जी हाँ, twenty eight thousand five hundred dollars पे bitcoin का प्राइस आ चुका है और twenty eight thousand seven hundred and seventy five का यहाँ पे bitcoin ने हाई लगाया है। और अगर आप देखो उनतीस, ट्वेंटी नाइन थाउजेंड का हमने ऑलरेडी लेवल हिट किया हुआ है bitcoin ने और उसी के करीब चल रहा है। लेकिन हो सकता है यहाँ से हमको जो है आ, प्राइस में थोड़ी सी नमी देखने को मिले bitcoin की, ठीक है, क्योंकि bitcoin जो भी कर रहा है वो सिर्फ एक लिक्विडेशन वाला गेम चल रहा है मार्केट के अंदर। और सीधा सीधा आप देखो यहाँ पे अट्ठाईस हज़ार सत्ताईस हज़ार पे लेवल से सीधा हम अट्ठाईस हज़ार सात सौ के लेवल पे पहुँच गए। इतना बड़ा जंप लगा दिया bitcoin ने यहाँ पे। और ये सब इसीलिए हो रहा है जो लिक्विडेशन वाला गेम है। तो अभी सिर्फ और सिर्फ मार्केट में गेम हो रहे हैं लिक्विडेशन वाले, है ना। और अभी करंट bitcoin चल रहा है twenty eight thousand five hundred के करीब। इसके अलावा अगर आज हम बात करें टॉप गेनर की, जो मार्केट में सबसे ज़्यादा टॉप पे ऊपर चल रहा है वो है लीना। जी हाँ, मीना और लीना को मिस मत कीजिएगा। बहुत पहले आपके साथ शेयर किया था कि ये दो कॉइन्स जब जागेंगे मार्केट के अंदर तो इनका पंप रुकेगा नहीं, है ना। और ये चीज़ आपको मार्केट में देखने को मिल रही है। पहले मीना ने करके दिखाया, अब लीना करके दिखा रही है। और आप देखो पंप देखो ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन पे लेवल चल रहे थे और zero point zero one seven पे लेवल आ गए। कितना बड़ा ह्यूज यहाँ पे अभी फोर्टी वन परसेंट ग्रीन में चल रही है लीना, है ना। और पिछले कुछ दो तीन महीनों से अगर मैं लीना की बात करता हूँ, लीना और मीना दोनों ने बहुत अच्छा पंप करके दिखाया है और आज भी ये फोर्टी वन, फोर्टी टू परसेंट अभी ग्रीन में चल रही है। नेक्स्ट अपडेट है bitcoin को लेके। सबसे पहली अपडेट अगर आप देखो, bitcoin price will shatter ten million dollar पर BTC says hedge fund manager Jesse Myers. और अगर आप देखो यहाँ पे जो जेसी है वो यहाँ पे क्या कह रहे हैं कि जो bitcoin की प्राइस है वो आने वाले टाइम में टेन मिलियन डॉलर की जाएगी। और आप देख रहे हो बहुत सारे प्रेडिक्शन ऑलरेडी bitcoin को लेके हो रहे हैं मार्केट के अंदर, जिसके अंदर ये भी एक बहुत बड़ा प्रेडिक्शन है कि bitcoin की प्राइस इनकी अगर माने तो ये bitcoin की प्राइस को आने वाले टाइम में टेन मिलियन डॉलर देख रहे हैं। नेक्स्ट अपडेट है हारमोनी को लेके। अगर आप देखो एक यहाँ पे जो है एएमए की अपडेट है Join us for a Reddit AMA, है ना। और ये जो AMA है आज ही होने वाला है, फिफ्थ अप्रैल यहाँ पे डेट है। तो हारमनी का जो वन कॉइन है हारमनी, उसका एक AMA सेशन आज हमको देखने को मिलने वाला है। नेक्स्ट अपडेट है मैटिक कॉइन को लेके। मैटिक एक ऐसी cryptocurrency है जो आपको आ, जिसकी रैंक आप देखोगे सबसे आगे, और Ocean X will postpone opening Matic USDT trading to 11 AM seventh April. एक तरह से लिस्टिंग का अपडेट है मैटिक की, और ये अपडेट है ओशन एक्स की तरफ से। और अगर आप यहाँ देखो, we are excited to announce that Ocean X is going to list Polygon Matic, है ना। ऑलरेडी मैटिक बहुत सारे प्लेटफॉर्म्स पे अवेलेबल है, ठीक है। तो कभी-कभी ऐसी लिस्टिंग्स हमको देखने को मिलती हैं जिन पे मैटिक कॉइन लिस्ट नहीं है। तो ओशन एक्स जो है अब फाइनली सात अप्रैल की डेट है यहाँ पे, ठीक है। ट्रेडिंग फाइव अप्रैल से आज से शुरू हो जाएगी, सेवन्थ को है विड्रॉल, और थोड़ा सा यहाँ पे पोस्टपोन किया है, है ना। तो सेवन्थ अप्रैल को यहाँ पे जो है ट्रेडिंग शुरू हो जाएगी ओशन एक्सचेंज के ऊपर पॉलीगॉन मैटिक की। नेक्स्ट अपडेट है, अगर आप Twitter पे आएंगे तो Twitter पे आज फिर जो है यहाँ पे जो ट्रेंड कर रहा है वो यहाँ पे ट्रेंड कर रहा है Bitget एक्सपोज्ड। जी हाँ, Bitget के बारे में हमने अभी आ, कुछ दिन पहले ही बात की थी जब Bitget स्कैम करके जो है ट्रेंड चल रहा था, और आज जो है Bitget एक्सपोज्ड करके ट्रेंड चल रहा है। ग्यारह हज़ार बारह हज़ार के करीब ट्वीट्स हैं। तो भैया मैं इतना ही कहूँगा, स्कैम हो या ना हो, है ना, अगर आपके क्रिप्टो Bitget के ऊपर हैं तो आप ट्रांसफ़र कर लो, क्योंकि आज की डेट में फर्स्ट प्रायोरिटी यही होनी चाहिए कि आपके फंड्स सेफ रहें। मैं यहाँ पे कोई फंड नहीं फैला रहा हूँ, है ना। मार्केट के अंदर कुछ भी हो सकता है। अगर चीज़ें ट्रेंड हो रही हैं तो एक्स जो है स्कैम भी हो सकती है Bitget एक्सचेंज। अगर ट्रेंड हो भी रहा है तो ज़रूरी नहीं है कि स्कैम हो, है ना, लेकिन कुछ भी हो सकता है। अगर होता है तो अच्छा नहीं होगा, नहीं होगा तो बेटर है, अच्छी बात है, आप बाद में फिर से अपना ट्रांसफ़र कर सकते हो। लेकिन अगर कुछ हो गया है ना एक्सचेंज को या एक्सचेंज के साथ, तो आप मजाक मजाक में है ना कि अब तो हम देख रहे थे कि Twitter पे ट्रेंड हो रहा था लेकिन हमने कुछ किया नहीं। तो बस इतना ही कहूँगा, Bitget जो भी चल रहा है, जो भी एक्सपोज हो रहा है, जो भी स्कैम ट्रेंड चल रहा है, ठीक है, इसका रिजल्ट जो भी निकलेगा, स्कैम होगा या नहीं होगा, या ये एक्सचेंज के साथ कुछ होगा या नहीं होगा। नहीं होगा तो बेटर है, होगा तो आपके फंड्स पहले ही सेफ हो जाएंगे, ठीक है। इसीलिए बोल रहा हूँ कोई यहाँ पे फंड फैलाने की कोशिश नहीं है। लोग Binance और Binance ईजी के खिलाफ फंड फैलाते हैं, लेकिन बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं मार्केट के अंदर जिनके बारे में बात ही नहीं करते। तो Bitget का अगर कुछ सीन चल रहा है तो कुछ ऐसे ही नहीं चल रहा होगा कि हवा में कोई सीन चल रहा है, ठीक है। कुछ ना कुछ बात होगी तभी ये चीज़ें ट्रेंड करती हैं, बिना हवा में कोई चीज़ ट्रेंड नहीं करती। तो थोड़ा सा अवेयर रहो Bitget को लेके, ठीक है। नेक्स्ट अपडेट है वेल की तरफ से, blue whale double zero seven four just bought nine lakh ninety nine thousand Matic coin one point one million dollar की वैल्यू है। और मैटिक की एक लिस्टिंग की अपडेट भी आई है ओशन एक्स के ऊपर, और उसके साथ साथ वेल्स तो कंटिन्यू खरीद ही रही हैं। ये जो वेल्स खरीद रही हैं इसका रिजल्ट आपको आने वाले टाइम में पता चलेगा मैटिक के प्राइस पे, ठीक है। इमीडिएट रिएक्शन भले ही आपको ना दिख रहा हो, लेकिन इनके रिजल्ट आपको दिखेंगे मैटिक के प्राइस पे, तो थोड़ा सा मैटिक पे फोकस करें। नेक्स्ट अपडेट भी इथीरियम वेल बॉन को लेके है। अगर आप देखोगे just bought three lakh eleven thousand link Chainlink token खरीदे हैं तीन लाख से ज़्यादा, जिनकी value two point three million dollars की। इसके अलावा shiba inu को भी वेल्स की तरफ से आज फिर खरीदा गया। जी हाँ, अभी रिसेंटली हमने आपके साथ शेयर किया था 99 बिलियन वाला ट्रांजैक्शन। 99 अभी एक दो दिन पहले ही वेल्स ने खरीदे थे, लेकिन आज फिर ब्लू वेल डबल जीरो सेवन थ्री, इस वेल का नाम है blue whale double zero seven three, और इस वेल ने खरीदे हैं two lakh twenty nine billion, है ना, सॉरी two hundred and twenty nine billion, दो सौ तीस बिलियन के करीब यहाँ पे shiba inu निकल के आ रहे हैं। दो सौ तीस Billion shiba inu अपने बैग में ऐड की इस वेल ने, और इस जो ये वैल्यू है इन shiba inu कॉइन्स की वो है two point five million dollars की। तो shiba inu को लेके वेल्स के ट्रांजैक्शन होना ये अपने आप में एक बहुत बड़ा इशारा दे रहे हैं कि पंप दिखेगा shiba inu का, ठीक है। तो अगर आपके पास shiba inu है तो होल्ड करें, सिर्फ और सिर्फ होल्डिंग का ही मंत्र है। और फिर से दो सौ तीस Billion shiba inu खरीद लिए वेल्स। लास्ट एंड फाइनल में हम बात करेंगे bitcoin की पेमेंट। bitcoin को एडॉप्शन मिल रहा है, bitcoin को एडॉप्ट किया जा रहा है, और इस बार एडॉप्ट किया है fashion giant Ralph Lauren to accept bitcoin payment in Miami store. तो मियामी के स्टोर्स के अंदर जो है ये फैशन जाइंट अब यहाँ पे एक्सेप्ट कर रहा है bitcoin की पेमेंट्स, है ना। तो आज की इस वीडियो करते हैं यहीं पे। वीडियो पसंद आया लाइक शेयर कमेंट कीजिएगा। कोई भी क्वेश्चन कोई भी सवाल है पूछ सकते हैं। किसी भी क्रिप्टो में इन्वेस्ट कर रहे हैं हमेशा अपनी रिसर्च करें, वो बेहद ज़रूरी होती है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।